नमस्कार, आप देख रहे हैं Doctor Saheb और मैं हूं आपके साथ श्रुति। Doctor Saheb के आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आजकल यूथ Smoking बहुत ज़्यादा करने लगे हैं और किस तरह Smoking करने से उनके Sugar लेवल पर ये असर डालता है। और ये सारी जानकारी बताने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं बिहार के जाने माने डायबिटोलॉजिस्ट डॉक्टर मनोज कुमार। तो Doctor Saheb, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
Doctor Saheb, यूथ जो है वो बहुत ज़्यादा Smoking की तरफ चले गए हैं और किस तरह वो उनकी Sugar लेवल को हार्म करेगा और किस तरह बाद में उन्हें वो डायबिटीज़ का शिकार बना सकता है।
देखिए, Smoking आजकल एक सोशल पैटर्न बन गया है, सोशल हीरोइज्म का एक रूप बन गया है, तो ये ठीक चीज़ नहीं है। Smoking सिर्फ डायबिटीज़ के लिए नहीं बल्कि हर चीज़ के लिए प्रॉब्लमेटिक है, खासकर लंग्स में, लंग्स में कैंसर होना, लंग्स में इन्वॉल्वमेंट होना, ये बहुत कॉमन है। लेकिन ये देखा गया कि जो इंडिया हमारा है वो डायबिटिक कैपिटल बनता जा रहा है, जहाँ पर कि मैक्सिमम लोग जो है डायबिटीज़ सफ़र कर रहे हैं। जो यंग है उन्हें पता नहीं है कि वो डायबिटीज़ से सफ़र कर रहे हैं। और उस कंडीशन में जब आप Smoking करते हैं तो जो हम लोगों में डायबिटिक न्यूरोपैथी होने का जो संभावना होता है वो टू टू थ्री टाइम्स ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि एक तो Sugar के कारण हमारे पूरे बॉडी में जो होता है वो नर्व में इम्पेयरमेंट होता है, जो Smoking का जो निकोटिन होता है वो भी इसका इम्पेयरमेंट जो है वो बढ़ा देता है, जिसके चलते जो पैरों का जो डायबिटिक फुट होता है वो इम्पॉर्टेंट होता है। हार्ट का जो होता है वहाँ भी जो है नर्व का इम्पेयरमेंट होने लगता है और वहाँ भी जो है हार्ट अटैक होने की संभावना बढ़ जाती है। प्लस ऐसे पेशेंट में देखा गया है कि जो नॉर्मल पेशेंट होते हैं, नॉर्मल इंसान होते हैं, जहाँ पर अगर उनका हार्ट अटैक होता है तो उसमें एंजाइना पेन होता है, चेस्ट पेन होता है, यूजुअली वार्निंग साइन उसे कहते हैं हम लोग हार्ट के लिए, और उसके बाद हार्ट का प्रॉब्लम, हार्ट अटैक होने की संभावना रहती है। लेकिन जो डायबिटिक हैं, खासकर जो स्मोकर्स हैं, उसमें क्या प्रॉब्लम है कि वो जब हार्ट अटैक होता है तो उसमें कोई वार्निंग साइन नहीं होता है और सडन हार्ट अटैक होता है और वहाँ पे मॉर्टेलिटी मतलब मृत्यु दर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसीलिए ऐसे चीज़ों से बचना चाहिए, Smoking से बचना चाहिए, क्योंकि डायबिटीज़ और Smoking ये दोनों कहते हैं कि फेटल कम्बिनेशन है। अगर ये दोनों एक साथ आते हैं तो ये आपके किडनी को, हार्ट को, वहाँ को सबको डैमेज करते हैं और काफ़ी ख़तरनाक स्थिति में लाते हैं पेशेंट को।
Doctor Saheb, आपने जैसा बताया कि अगर किस कोई Smoking कर रहा है और डायबिटीज़ भी है उसे, तो अगर हार्ट अटैक की समस्या होती है तो कोई वार्निंग साइन नहीं आता है, तो वो इस केसेस में किस तरह बचाव कर सकते हैं?
इसका बचाव सिर्फ एक ही है कि आप Smoking छोड़ दें, दूसरा कि अपने Sugar को कंट्रोल रखें, रेगुलर टेस्ट अपना कराते रहें, तो मैं समझता हूं कि इससे आपकी बचाव हो जाएगी। लेकिन अगर आप स्मोक कर रहे हैं वो ठीक चीज़ नहीं है किसी भी हालत में, आपके हार्ट के लिए भी, आपके लंग्स के लिए भी, आपके डायबिटीज़ के लिए भी। ओवरऑल ये हेल्थ के लिए बहुत ही ख़राब चीज़ है। और ये हम लोग देख रहे हैं, ऑफ कोर्स ये कहने में कोई संदेह नहीं है कि जो पहले Smoking का दर था उससे अब काफ़ी कम होते जा रहा है। अब लोगों में अवेयरनेस आ रहा है कि Smoking ठीक चीज़ नहीं है, तो काफ़ी हद तक हम लोग कहते हैं कि ये ठीक चल रहा है।
तो बहुत बहुत शुक्रिया Doctor Saheb, आपने जो जानकारी बताई है उसके लिए।
Okay, thank you.
तो उम्मीद करती हूँ Doctor Saheb ने जो सारी जानकारी बताई है Smoking से, अगर आप Smoking करते हैं तो किस तरह आपके हेल्थ पर ये सबसे ज़्यादा नुकसान करता है, उम्मीद करती हूँ आपने ये सारी बातें ठीक से सुनी और समझी होगी। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं हमें कॉमेंट कर या आप मेल के माध्यम से भी बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।